हेलो दोस्तों फिर से आपका स्वागत है हमारे चैनल स्पोर्ट लाइट गुरुजी में दोस्तों आप भी वक्त और भारी डिसकाउंट के चक्कर में अगर इस्तमाल में करते हैं स्नैप डील को एकोमर्स वेबसाइट की तरह से यूज करने पर जहां पर दोस्तों फिलाल बात करने वाला हूँ तो बनेल को में इस वीडियो में टेटेल तो बनेरे इस वारी को बिन सिटीट किए लांस तक जहूं देखिके नजुके गाई दोस्तों यहांपर मैं बात करना चाहूंगा रवी जयन इंधन्समैन फ्रम 300 किया जिन्होंने दोस्तों एक case file किया है snap deal के उपर IPC section 420 के अंतरगरत इनके साथ एक धोका हुआ है snap deal पर ये गटना है 23 October के जहां पर अरवी जैन ने एक order पर किया था snap deal पर SP laser jet 12A black cartridge का single जिसका MRP price 3999 और इस पर 82% discount दिखा कर 709 रुपे का ये product बेचा जा रहा था almost COD लेकर ये दोस्तों 750 रुपे के असपास मिल जा रहा था तो इन्होंने HP की team को contact किया और बात किया है कि ये product original हो सकता है या duplicate है क्योंकि इस पर 82% discount जो कि बहुत बड़ा discount है दोस्तों अगर original product है तो कैसे दे रही है ये company नहीं snap deal पर ओभी एक market platform है जहां पर snap deal को भी profit है 37 seller को भी profit है और 82% discount भी दिया जा रहा है तो आखिरी माजरा क्या है तो यहां पर दोस्तों HP की तरफ से जवाब आया कि यह product duplicate हो भी सकता है बट यह original भी हो सकता है तो यहां पर दोस्तों इन्होंने order कर दिया 23 तारीक को यह product और यह product इनके पास delivered होता है एक तारीक को जब एक तारीक को यह product delivered होता है एक November को तो फिर अगेन यह HP की team से बात करते हैं कि यह product original है या duplicate है तो HP की तरफ से जवाब आत है दोस्तों इनका पोटल है जहां पर आप देख सकते है product ID को मार कर यह product check कर सकते हैं कि genuine है कि duplicate और जैसे यह चेक करते हैं तो आप screen पर देख लिजे कि यह product duplicate दिख रहा है एक पर जब duplicate दिख रहा है तो दोस्तों यह सिर्फ इतनी तकी बात खतिम नहीं हुई कि पैसा refund हो ज जा है बात दोस्तों हमारे लिए सिर्फ हमारे जैसे आपके जैसे customer online customer के लिए इन्होंने आवाज उठाई और लर पड़े दोस्तों snap deal से इसी order के regarding ताकि इस तरह से scam जो है सामने आ सके लोगों के और इस तरह से product ना विक्री हो upcoming आगे दिनों में और इस तरह से seller को ban किया सक सके क्योंकि दोस्तों अगर गौर करेंगे seller के उपर जो की बिल्कुल नया है snap deal पर फिर भी 5,019 order process कर चुके हैं फिलाल अगर 750 रुपय के आसपास आप लगबग एक product का आकरा लगाएंगे तो लगबग 35 लाग के उपर का product यह बेच चुके हैं जिस पर कितना बड़ा scam किय होगा इन्होंने कितना scam किया होगा या किस तरह से upcoming और scam करेंगे यह तो बता पाना बिल्कुल मुस्किल है तो जैसे ही इनको चल जाता है कि यह product duplicate है HP से बात करने के बाद यह snap deal को भी contact करते हैं उसके बाद दोस्तों यह तिन्सुक्या police station पर एक FI दर्ज करते है IPC section 410 के त अब फिलाल देख सकते हैं मेरे पास news heading है जहां पर आप देख सकते हैं कि यह publish हो चुका है कि इस पर duplicate product बेचा गया है और snap deal की तरफ से भी जवाब आया है दोस्तों कि हाँ यह product duplicate है तो हम इसके उपर legal action लेंगे और वो seller को delete करेंगे या product हटाएंगे या product के उपर से genuine original word हटा देंगे कितना करेंगे यह अपनी तरफ से टीम जाज करेंगे लेकिन अभी फिलाल मैं आपको screen पर दिखा रहा हूँ अज 13 तारीक की बात है 13 नौंबर रात 10 बज़े रहे हैं और फिलाल अभी देख सकते हैं अभी इनका इस product को लेके add campaigning तक चल रहा है यानि कि और भी लूटने की तयारी चल रही है और almost price को हलका change कर दिया गया 50 रुपीज के आसपास change कर दिया गया है तक कि अप लगे लोगों को और फिर भी original word इन्हों ने हटाया नहीं भी तब जब कि यह product को और नहीं है यहाँ जो seller है दोस्तों भासकर technologist है तो be careful before you buying any product from snap deal from this seller भासकर technologist तो बिल्कुल ध्यान रखें दोस्तों अगर आप को इसी तरह का product खरीते हैं snap deal पर भासकर technologist से तो आप क्या expect कर सकते हैं यह वीडियो में आप जाएक ही रहे हैं तो यहाँ पर लगभग इनके हिसाब से वह product का कुछ details हटाया भी नहीं गया और अभी भी वह product भिक रहा है उस पर बस इतना ही changes वह है दोस्तों कि price को बिल्कुल थोरी बहुत change कर दी गए हैं जब अगर अगर मैं चेक कर रहा हूं तो यह 59.30 COD लेकर यह 817 रुपे के असपास मिलेगा जहां पर हलका सा 50 रुपे देकर यह original दे देंगे ऐसा मुझे तो नहीं लगता फिलाल लेकिन दोस्तों यहां पर मैं अपनी opinion देना चाहूंगा आपको कि अगर आप कोई भी product अगर online के किसी भी platform से खरीते हैं not about snap bills जोस्तों किसी भी platform से खरीते हैं तो be sure कि वह original हो तभी खर दें not just because यह भारी discount के चकर पर आप आकर वो product खरीद ले और एक चीज खास मैं बताना चाहूंगा जहां पर जवी जैन ने यह जो है आप हमारे सामने यह चीज को ले के आए कि duplicate product वाकई big रहा है अभी भी figure रहा है जहां पर companies अपनी तरफ से e-commerce website दावा करती है कि वो quality check करती है उनकी team है और original ही product वेशती है अगर वहां listed है तो जैन्मीन ही product होगी तो यह कुछ सामने आया है और दोस्तों यह आवाज सर्फ इसी वज़े से इनने उठाया है ताकि आप और मेरे जैसे लाखों customer के साथ आए दिन ऐसी scam हो रही होगी और हम आवाज नहीं उठा पाते होंगे काफी लोग दोस्तों यहां तब mail contact नहीं कर पाते होंगे customer service को contact नहीं कर पाते होंगे कई बार दोस्तों return policies में यह वो जो fake और genuine का word जो section है वो ही नहीं डालते हैं या कई बार product को आपको खुद deliver करना है यह बिल्कुल इन सब problem की वज़े से नहीं करते हैं और इन में से 10 customer में से दोस्तों अगर एक दो customer भी return कर दे तो 8 के साथ तो scam होई जाता है और आप देखे सकते हैं आकड़े के हिसाब से 5,099 order फिलाल प्लेस किये हैं तो आप दिल्कुल शेर हो तभी product को खर दे क्योंकि जैसे कि HP की तरफ से अपने portal पर चेक करने की सुविदा है कि आप product को चेक कर सके और इसी तरह almost बहुत सारी companies में होते हैं जहां तक आप सके वो चेक करें लगने से वो e-commerce website की को आप दोस्तों contact करके उस product के बारे में genuine genuine है या नहीं है उसकी surety ले ले या product की companies को contact करके भी आप ले सकते हैं जितना हो सके दोस्तों अपनी तरफ से try कीजिए और अगर आपके साथ scam होता है तो दोस्तों बिल्कुल उसके खिलाफ आवाज उठेए ताकि आपका एक आवाज दोस्तों आने वाले हजारों लोगों customer के साथ हो रहे scam को रोग सकता है और लोग इसके बारे में aware हो सकते हैं तो इसी तरह के वीडियो के अपडेट पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकून को दबाना बिलकुल मत भूलिए तो मिलते हैं किसे अगले वीडियो में किसे अगले टॉपिक पर तब तक अपना ख्याल रखिया और यूटीब पर इस तरह वीडियो द